कि हलो प्यारे बच्चों पीडवलू के अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर आप सभी बच्चों का स्वागत है मेरा नाम है रिंगु कोशिक और आज का हमारा जो टोपिक है वो है इलेक्ट्रिक फ्लक्स आज हम इलेक्ट्रिक फ्लक्स को पढ़ने वाले हो साथ ही साथ हम कुछ प्रोब्रम भी करेंगे ठीक है आज के सेशन के हम सुरुवात करते हैं ठीक है तो चलो सबसे पहले यह देखेंगे आज हम पढ़ने वाले क्या है जैसा कि मैंने बता है इलेक्ट्रिक फ्लक्स पढ़ेंगे फिर उस पर हम क्या करने वालेंगे क्यूशन प्रेक्टिस करेंग दिया कह रहा है कि मेरे पास मेरे पास क्या है मेरे पास इलेक्ट्रिक फिल लाइन से समझो यह हमारे पास क्या है इलेक्ट्रिक फिल लाइन से यूनिफॉम यह एक समान इलेक्ट्रिक फिल लाइन से यह हैं इलेक्ट्रिक फिल लाइन के अंदर हमारे पास एक क्लोज सर्फेस ह है हमारे पास क्या है यह लोग यह हमारे पास क्या है क्लोज सर्फेस है ठीक है अब कहता क्या है क्लोज सर्फेस यानि एक मैंने क्या कहता है यह कहता है कि इसे यह जो एडिया रखा है इसे यह जो एडिया रखा है इस इसे इलेक्ट्रिक फिल्ड के नंदर इस एडिया में से कितनी नंबर अफिल्ट्रिक फियल्ड लाइन से नॉर्मली पास कर सिंग नॉर्मली तो that एक लो सर्फेस के नंदर रखा है कितनी number of il een बॉमली पास करके गया है वह हमें बताता है लेक्टिक फ्लक्स हमें क्याar कि सब्सक्र Old तो यह area है, अच्छा भई area है, area vector की direction क्या होगी वाई सब, इस surface के perpendicular, तो इस surface के perpendicular हमने यह बना दिया, ठीक है, अब electric field इस surface के perpendicular यह है, भई इस area की direction यह है, electric field की direction यह है, ठीक है, अच्छा, flux का formula क्या है, यानि कैसे किस formula से हम calculate करेंगे, वो हमारे पास है e dot ds, e dot ds, यह हमारे पास है, किसके लिए, close surface के लिए, किसके लिए, close surface के लिए, यानि electric field और जो area रखा गया है, वो area, जो area रखा गया है, वो area, उन दोनों का क्या है, dot product, ठीक है, अच्छा, इसको हम थोड़ा और open करेंगे, तो हमारे पास क्या बनेगा, यह बनेगा e ds, यह बनेगा e ds, close theta, e ds है, close theta, ठीक है, यह हमारे पास है, यह हमारे पास formula है, किसी भी, किसी भी surface के across, अगर electric flux निकान ला हो, तो इस formula के साइता से हम निकालेंगे, और यहाँ पर जो theta है, theta क्या है, theta is angle, theta is angle between, theta is angle between electric field, electric field, electric field and, and theta is angle between electric field and area vector, electric field and area vector, इन दोनों के बीच का angle, that is the theta, यह है, यह है, यह जो area vector है, उसके बीच का, इन दोनों के बीच के अंगल क्या है, वो है हमारे पास theta, और इसे हम क्या कहते है, electric flux कहते है, that is the electric flux, ठीक है, अच्छा, electric flux है, हमारा थड़ोग, अच्छा, एक और बात, electric flux है कैसी quantity है, scalar quantity के vector quantity, दो vector का dot product हमें से कैसी quantity देता है, scalar quantity देता है, तो हमारे पास, जो electric flux है, वो कैसी quantity है, scalar quantity है, कैसी quantity है मेरे प्यारे बच्चो, scalar quantity, अच्छा, जी, दूसरा, इसकी unit की बात करते हैं, तो electric flux को किस unit में measure किया जाता है, electric flux को हम किस unit में measure करते हैं, बताओ जा, इलक्ट्रिक फिल्ड के लिए हमारे पास क्या यूनिट है कि न्यूटन पर कुलाम है के नहीं है ना इलक्ट्रिक फिल्ड की क्या यूनिट है न्यूटन पर कुलाम अच्छा देखो यूनिट निकालना है तो अपन दो तरीके से भाई इलक्ट्रिक फिल्ड की यूनिट और ज कि तुम्हें यूणिट ऑफ एलेक्टिक यथा निकाल नियूटर से निकाल सकता एलेकट्रिक फिल्ड की हमारे पास जो यूणिट है वह बताओ एक हमारे पास है वोल्ट पर मीटर, वोल्ट पर मीटर, एक हमारे पास क्या है बताओ जरा, न्यूटन पर कुला, न्यूटन पर कुला, ठीक है, अब देखो, इलेक्ट्रिक फिल्ड की वोल्ट पर मीटर है, एरिया की उनिट क्या है, मीटर स्क्वे, तो हमारे पास फ्लक्स की पन दूसरी हमारे पास क्या बन गई न्यूटन मीटर स्कुएर कुलाम इनवर्स यानी ये दो यूनिट हमारे पास एक तरीके से हो गई किसकी एलेक्ट्रिक फ्लक्स की चलो अब आगे चलते हैं तो हम कुछ देख लेते हैं थीक है तो पहला कुछन पहला करते हैं तो एलेक्ट्रिक फ्लक्स होता है होता है हमारे उसको एंटीगरेशन करतेंगे तो लेट फ्लक्स आ जाएगा ठीकहए और आसे यागा हमारे पास श् lav नुमेरिक नोमेरीकल प्रोब्लम करते हैं फिर एक्म अच्छा सब्सक्राइन ने कि word estheru को सब्सक्राइब फ्रीकी करेंगे ठीख सिम्पल नुमेरिकल क्रोड्लम क्या रहा है यह कह रहा है कि मेरे पास मेरे पास यह एक्सटरनल यहलेख्ट्रिक्राइब्ल लाइनस है यह यह है ठीक है और इसके अंदर एक सरकल रखा हुआ है जुक्र में थे समय एक सरकली डिस्क एक डिस्क रिक्षी है डिस्क का जो किर्क्र है वह यह है इलेक्ट्रिक फिल्ड हमारे पास यह है इस डिरेक्शन और आङे बीच में जो एंगल दे रखा वो दे रखारD सब्सक्राइब कितना से रखा है 30 ठीक है फाइंड आउट फाइंड आउट इलेक्ट्रिक फ्लक्स पाइंड आउट इलेक्ट्रिक फ्लक्स आपको इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकालना है किसके अक्रोस इसे डिस्क के अक्रोस जो यह डिस्क रखी है इसका जो रेडियस है वो है ठीक है आर हमारे पास है क्या आर हमारे पास है रेडियस ऑफ दा डिस्क तो डिस्क रखी है उसका रेडियस ठीक है तो आपको क्या बताना है आपको इलेक्ट्रिक फ्लक्स बताना है इस डिस्क के अक्रोस ठीक है यानि इस इलेक्ट्रिक फिल्ड के डिरेक्शन कैसे ऐसे इस और जो थो नों के बीच में अंगल होगा अब ये इसमें दोनों के डिरेक्षिन क्या होती तो यह होग या फिर यह होगी थे रखाए तो हमें निकालना है जब हम मअभाई लूंदे रहे निकालों तो हमारे पास धाय यह बनेगा इंडोट्ट अरी इस इनों के बीच में चोट असा एरिया माना में कलें यह यह रा़ एसा इस एयरिया कि टैस्ट इस हमारे पास किसा थर्टी तो जो फ्लक्स बनेुबने considerable क्या बनेगा eds को स्टटी की वेल्यू क्या होती है अंडरूट 3 by 2 अब देखो जड़ा यहां पर जो एलेक्ट्रिक फिल्ड रखे वो यूनिफॉर्म एक समान है यानि पूरे रीजन में कैसे है एक समान तो जो इलेक्ट्रिक फिल्ड भी यूनिफॉर्म है अंडरूट 3 by 2 भ यह इस पुरी सर्कुलर प्लेट का अरिया क्या होगा इस बता हो जहना स्थों खे तो हमारे पास यह वन गया है यी अंडरूट 3 by 2 लो प्लकस होनि कि क्या कहा इसक्डा इस इसक्की आपरोस चलो नेक्स क्यूशन यह रहा नेक्स्ट क्विश्यंट यह रहा ये कह जो इलेक्ट्रिक फिल्ड है वो इधर जा दी इस ठीक है और एक हैं मिश्फेर ऐसे रखा हूँ और इसके जो वरटकल उससे कितने एंगल पर थी टैंगल पर एक हमिश्फेर रखा हूँ है देखो एक क्लोज गोजियन सरफेस consisting of a hemisphere and a circular disc of radius r is placed in a uniform electric field यह डिस्क है और इस डिस्क डिस्क रखी हुई है और क्या है यह है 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 हमिस्वेर है हमिस्वेर है हमिस्वेर के ऊपर हमने प्लेट लगा दी गेंद को काटा काटके उसके ऊपर लगा दी प्लेट तो यह प्लेट हो गई और एक हमिस्वेर हो गया इस के अक्रोस आप बताएं इलेक्रिक फ्लक्स क्या होगा पहला है एफ पाई आर्च दूसरा है अंडर रूट त्री बाई ट्वाई आर्च कई यह तूध पाई आर्च को पूछा है अच्छा जी मेरे पहरे बच्शों मेरे को एक बात बताओ ज़रा इलेक्ट्रिक फिल लाइन तो यह यह हमारे पास क्या है ठीक है और यह दिश्की वर्टिकल लाइन एक में है इस हालियों यह जो इस तैसे एक में एले लिए एक अंब प्र आग कोश्चारओ अमपोंट मृमतो इस प्लेट का एडिला किए वो कितना आजाएगा बता हुए इक कमपोनेंट बसक कर जाएगा जितना भलग से देख़ेगा सिंपल ची बात है है जितना अनुझथ प्लेट के से अक्रोस होगा जितना फ्लक्रुश स्भार्ड सुर्फेश के स्क ठाल सुगा बल्कुल होगा ना शुक्त भाई हेमिस्फेर है हेमिस्फेर है यहां पर प्लेट है जितनी नंबर ओफ इलेक्ट्रिक फिल्ड नहीं से इस प्लेट को क्रोस करेंगी उतनी ही इस हेमिस्फेर को क्रोस करेंगी उतनी नंबर ओफ लाइन तो क्रोस करेंगी यानि इस प्लेट के अक्रोस जितना होगा सर्कु कि इसे प्लेट के लिए और इसके लिए इलेक्ट्रिक फिल्ड की डिरेक्शन बता दो क्या हूँ कि इस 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 थिक है समझे के नहीं समझे जलो अब जड़ा देखते हैं अब जड़ा देखते हैं प्लेट हमारी क्लोज सर्फेस यह यह हमारे पास क्लोज सर्फेस ऐसे ऐसे है यह वर्टिकल लाइन है यह अमारे पास क्या है वर्टिकल लाइन अच्छा जी सप्लेट के प्रपेंडिकुलर बात करूं एंगल क्या होगा यह ही तो होगा इस क्लोज का Ind personally है तो अरे होगा कि नहीं होगा और यह कितना एंगल बना रहा है इसके साथ इसके साथ यह अंगल कितना है यह अंगल अमें दे रखा है 30 डिगरी यह पूरा एंगल कितना होगा है 90 डिगरी चुरुट कि अधे एक पर पेन्डीकोलर और ना यह हैं न वने गा किन बनेंगा बताओ ज़्यां 90 निकैंगर कि में गी यह यह तो यह यह जो च्छ सब्सक्रम और सर्क लिए टोटल एunya तो टौटल एनल कि तौटर सिविल्ड केल लिए uz rendale सैंगर कितना बन जाएगा हूं नाइनकों दिखरी पितना कि यह कि बन ग्या गुद्प क्या हो यह नवार पास अंल गजुए आये फिर से समझा इता हूं नहीं समझ में आई तो एक समझा देता हूं पिच्छफे Sword Princess होगा उतना ही ही Sher ei कोई बात नी यह हमारे पास circular प्लेट है यह हमारे पास क्या है circular ठीक है और यह हमारे पास vertical लाइन चीक है इस परकार से थीक है और एक लाइन आब कासे जारी है ओ ऐसे यह है यह लाइन और यह एंगल कितना दे राखा है ये एंगल है हमारे पास 2013 और इसके प्रोपेंडिकुलर क्या बनेगा ये आगर ये तीस है तो ये कितना बजगा टोल एंगल यह नैंटेगर ये कितुन लिजाएगा सिख्टी डिग गई एंगल की है यह एंगल साट और यह पूरा एंगल क्या होगा यह पूरा एंगल 90 तो मेरे पास यह जो एक्ट्रिक फिल्ड है यहां पर और यहांपर जो हमारे पास क्या है यहां पर यहां पर जो अरिया करड Des है डिकलो दीए से लिकलो डिम्हार वेक्टर है जो एडिया वेक्टर है यह डि感 है इंदोनों के बीच क्पॉर्मूला क्या है pulse यह मैंने कहा जितना लेक्रोस होगा उतना हेमिश्फेर के और फ्लक्स का पूर्मूला क्या बता है डिएस डोट डिएस अच्छा जी दोनों के बीच में एंगल क्या है एंगल कितना है एंगल है हमारे पास 150 ठीक है तो इसको क्या लिख सकते हैं बताऊ जाना हमारे पास कौन सब्सक्राइट सेखंड क्यू रज यहां से हमारे पास जो फ्लक्स आएगा कितना यहां से प्लक्स आहीं आप से कि दीस कृण इडीस अब यहां पर कितना बन गया ृटुर्स नबहरा टीक है तो थाटिकना अट्रूटивает तो इलक्ट्रिक फिल्ड कितना है पाई आर स्क्वेर इंडिकों सा ओप्षेन आ रहा है अब देखो ज़रा यह क्रेक्ट ओप्षेन आ रहा है है मिस्फेर के लिए हमें निकान रहा है अब मिनको बात बताओ मेरे प्यारे बच्चों यह आपको मैंने आपको समझाने के लिए कि इनके बीच में अंगल अपन हैसे भी ले सकते हैं दूसरी सबसे सिंपल तरीका क्या है यह जो प्लेट है इसको ऐसे खड़ी कर दो जैसे इस प्लेट को खड़ी करूंगा तो इसका इस प्लेट ने आपको समझाया यह मैंने आपको समझाया क्योंकि यह घृट सरफेस तो इस एडिये की डिरेक्शन ही होगी लेकिन इस वाले रेक्शन हम कैदा लेंगे इधर आउटवर्ड इस वाले इस वाले इसके और दूसरी बात आप समझेगा दूसरी बात आप समझेगा मैगनिटूड तो बलाबर होगा ठीक है अच्छा मैंने बात कर लिए अब दूसरी बात आप समझेगा आपको मैं एक और बताता हूं समझाता हूं चीजे बिल्कुल वह बिल्कुल सिंपल ही है उससे बिल्कुल सिं सिंप्लेस्ट वे में करोगे तो तुरंत हो जाएगा ठीक है यह आगे भी काम आ सकता है कि जैसे कैसे कर क्या रहे हम जैसे हमारे पास यह जो इलेक्ट्रिक फिल लाइन से यह जो हमारे पास इलेक्ट्रिक फिल लाइन से यह हमारे पास जो इलेक्ट्रिक फिल लाइन से ठीक है इस electric field lines के अंदर यह हमारे पास area रखा है यही रखा है न यही रखा है न भाई यही रखा है न ठीक है और यह यह angle कितना है 30 degree अब मिले को एक बात बताओ कि लक्स क्या है फ्लक्स है हमारे पास इडोट डीस इसको हम लिख सकते हैं इडीएस को स्थट्टी अब डीएस को स्थट्टी के एक तरह किसा प्रोजेक्शन है यानि यह एरिया ठीक है अब यह हमें क्या बताता जैसे समझो फ्लक्स है क्या आफ प्लक्स है क्या एलेक्ट्रिक सफिल्ड ईंट्व में अरिया है यानि अब बने क्या बताए था कि कितनी नंबर ऐंव एक्ट्रिक फिलिए लेक्ट्रिक प्लै सन् नॉर्मलि पास करके गई है अब मिर रहे को cat इंक इसको में प्लेट का क्यों यानि को यह ना पड़ेगा यानी और इसमें से फिल जाएंगे यह अभी ऐसे डिया पायार स्क्राइड लेकिन जैसे इसका न है तो एमार पास क्या बन गया यह नहीं कि के भूण लेकिन आपके नहीं निया हई अदर Νरों थी बाइटू पाई आर स्केयर इंट इस बाध सिघ्ल के सभी सभी आLoा कहें एक हेमिस्फेर है और एक हमारे पास क्या है इंदे और एक कसफेस है उपर वाली प्लेट हमिस्फेर को बाई हमारे पास यह बरतन है हमिस्पेर का बरतन है उसको प्लेट से डग दो यह वो दो सेफ है एक तो सर्कुलर प्लेट और एक हैं मिस्फेर एक तो सर्कुलर प्लेट और एक हैं मिस्फेर यह हमारे पास एलेक्टिक फ्लक्स है कि यह यह बता रही है कि कितनी नमबर ओफ लेक्टिक फिल नाइन से क्रोस करके गई है कि सम्जहें किसके aikros hemisphere तो हो कितना है एंडरूट 3 2 drafting प्लेट को एरिया को हमने एक component ले लिया गण और जैसे पहले किया वे कर सकते हैं तो भी वही आरेगा है यह रहा नेक्स्ट क्यूशन हमारे सामने करें त्री चार्जीज आर लोकेटिट उन दा सर्कंफ्रेंस ऑफे सर्कल और रेडियास आर एस वोन इन फीगर बिलो था टू चार्जीज क्यू सब्टेंड 90 डिग्री अड़ा सेंटर ऑफ दा सर्कल दा चार्ज क्यू स्मिट्रिक ल एंगल यह बनाएगा उत्रह यह बनाएगा इंपल सी बात इसमिट्रिकली प्लेश का मतलब यह है कि बराबर एंगल होंगे अच्छा आगे कहता है इवदा इलेक्ट्रिक फियल्ड एड़ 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 सेंटर औफ दा सर्कली जी रो यह जो सर्कल है यानि सरकल के सेंटर पर जो एलेक्टिक फिल्ड है बो है जीरो व्हाटिसे दा मगनीटूड ऑ मेडिटूड यह चार्ज है इसका मेडिकूड क्या होगा ठीक है यह जो कुशन होगा यह होगा लेमी थियुरम से किसे होगा यह मेरे पहरे बच्चो लेमीज theorem यह लेमीज theorem से लेमीज theorem क्या कहती है वो कहती है एक force इधर है F1 एक force इधर है F2 और एक force इधर है F3 यह एंगल है alpha यह एंगल है beta और यह वाला एंगल है घामा ठीक है और जो यह point है यह point किसमें है इकली विलियम में यानि इस point पर नेश पोस कहा है zero किसमें यह पोइंट है इकली बिलियम में तो नेनट फोर्च क्या होगा जीडरो लैमिस तो रहे हम कहते है कि f1 उसके सामने एंगन क्या ऑलफा तो यह साइन अलपा is equal to दो यहां पर आजाएगा साइन बेटा क्या है f3 इसके सामने एंगल क्या तो यहां पर आजाएगा साइन गामा इस दा लेमी से फिट से सोल होगा चलो कैसे होगा ड़को चारज को मैंने बोल दिया small q1 इस वाले charge को small q2 और इस वाले को small q3 तो q1 charge की वज़े से तो यानि e1 electric field तो कितनी होगी बताओ जाना capital q upon 4 pi epsilon node दूरी क्या है r radius है r square इस q की जैसे positive charge है तो इसकी वज़े से जो electric field होगी वो किदर होगी वो हमारे पास इधर होगी कितनी होगी वो इटू इटू कितनी होगी बताओ जाना capital q upon 4 pi epsilon node capital r square इसी प्रकार यह small q है इसे small q की वज़े से भी electric field होगी किदर होगी इधर यानि इतरी वो कितनी होगी वहीवाद small q है तो small q upon 4 pi epsilon node और यह जो radius है और इसका square है ठीक है यह तीन एलेक्ट्रिक फिलोंगे अब यह सेंटर पर नेट पॉर्स के जीरो तो कौन सी थर्म लगेगी सीधी सीधी हमारे पास है लेमी स्थियोर में लगेगी यानि कि यह हमारे पास एवन यह हमारे पास एटू और यह हमारे पास जो है इन दोनों के बीच में एंगल क्या है 90 डिग्री ठीक ना अरे भाई इसके जस्ट अपोजिट बनी है न यह एंगल 90 तो यह भी 90 वर्टिकल अपोजिट एंगल एक तरिक्के से तो यह एंगल क्या बनी है 90 डिग्री और एवन हमारे पास क्या स्मॉल क्यों पॉर पॉर पाई अप अार स्केर और यह ओंगल 90 रुखा हूँ यह वी अंगल भी एक सो पैटीस ठीक है लिमिगई तोरम लगा दो लमिद्थोरम लगा山 आ तो कह लिकूंगा e1 by e1 by sin 135 और हमारे पास e2 by sin 135 और यह हमारे पास e3 by sin 90 तो यह आ गया हमारे पास e2 by sin 135 क्या हो गया 1 by under root 2 और यह हमारे पास e3 है e3 as it is e2 is equal to 1 by under root 2 e3 अब e2 की वैल्यू क्या हमारे पास e2 की वैल्यू है हमारे पास q upon 4 by epsilon not r square और यह हमारे पास 2 है 1 by under root 2 तू ठीक है यह हमारे पास है small q upon 4 by epsilon not r square इंटु में 1 by under root 2 यह कट गया है तो capital q was equal to small q by under root 2," capital q is equal to small q by under root 2 यह रहा option a क्या है correct answer option a क्या है correct method small q by and root 2 aja hum small q by under root 2 यह हमारे पास इसका क्या है correct answer और वाइनेक्स्ट क्यूस्योशन नेक्स्ट क्यूशन ए swollen डरहा चार्ज कैपिटल क्यू एड़ ओरीजन ऑफ थ्री डिमेंशनल कोडिनेट सिस्टम दा फ्लक्स ऑफ दा इलेक्ट्रिक फिल्ट थ्रो दा कर्ड सर्फेस ऑफ एकॉन मैं इस कोण के अक्रो स्टम के इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना होगा याजि कोण के उसके सेंटर पर जो है वह हमारे पास legitim चार्ज रखा हो ए Waar इस परकार्द के किशुंग करने के लिए हम यूज करते हैं किसके बरावर होगा फ्लक्स क्या होता है Pak six क्या होता है फ्लक्स क्या होता है ऑल वोल किसके बरावर त्व dois यानि यह कह रहा है किसी भी close surface पर किसी भी close surface के अंदर किसी भी close surface के close अगर आपको flux पूछ जानना है तो वो किसके बलाबर होगा वो होगा जो charge उसको close surface के अंदर रखा है वो उसको epsilon note से divide कर दो किसी भी close यह पूरा close है half नहीं है complete close complete close है यह सब्सक्राइब कि पूरे क्लोस सर्फेस के अंदर टोटल रखा उसको अपसैले नोट से डिवाइट कर दो तो हमें इस जाएगा और नहीं आई बात समझ में अरे आई कि नहीं आई कि नहीं आई पताओ जरा अगई तो घृण अब यह हमें हाफ है इसका हमें पता है और इसके सेंटर पर कहा रखा है चार्ज रखा है क्यों अधिकित क्या किया एक और कौन ले लिए आप या बच दिया अभर दिनना इसमें क्यों क्यों स्टाटोब स्बस्क्राइब लेकिन में तो कौन के लिए इसकों के लिए जितना जितना एरिया इसका है उतना ही एडिया इसका यह निस निए है इनको दो टुड़ों में लिख सकता हूं नहीं इस फिल्म कॉंव क्यों बराबर होंगे न तो टू टाइमस कर दू टू टो टाइमस इड़ोट इस वन किसके बराबर क्यों वाई अप्साइल और तो मेरे पास नीचे वाले का क्रोस होगा सिंपल सी बात है बही क्या करें बता हूं कि यूभाई टू अपसाइलन नोट क्या है क्यों भाई टू अपसाइलन नोट ऑप्शन भी इसका करेक्ट आंसर है अच्छा जी अब लोग एक और क्यूशन आई एसी 2009 में पूछा के कह रहा है एक क्यूब के वर्टेक्स पर हमने एक चार्ज रख दिया तो इलेक्टिक वर्टेक्स रो एक फेस डैट ड़स नोट टच दा चार्ज इस गीवन यह कह रहा है यह क्या कह रहा है कि मेरे पास एक क्यूब है यह रही वो क्यूब यह रही वो क्यूब इस क्यूब के एक कौने पर हमने क्या रख दिया चार्ज रख दिया यहां पर रख दिया चार्ज और यह वाला फेस के इस चार्ज को टच कर रहा है नहीं कर रहा है तो इस फेस क्या क् साइले नोट लेकिन यह जो चार्ज है तो कोने पर रखा है ना सर्फिस के अंदर नहीं है जिसका सर्फिस हमें पता है तो मैं क्या करूंगा मैं क्या करूंगा मैं इसको मैं इसको इस प्रकार से अरेंज करना चाहूंगा ताकि यह रखा जाए सर्फिस के अंदर देखो कैसे म मैंने इसके ज़स्ट बगल में एक डबा सेम डबा रख दिया इसी प्रकार मैंने दो नीचे रख दिया यह रख दिया किसी प्रकार यह नीचे रख दिया कितने होगे चार होगे ऐसे इस सेम चार मैंने पीचे रख दिया यह लोगा कि चार ऊपर चार नीचे अब यह बड़े क्यूब के सेंटर में हुआ कि अब देखो सेंटर में रखा ना तो सेंटर में चार्ज रखा तो जितना फ्लक्स इस आगे वाले फेस के अक्रोस होगा उतना फ्लक्स इसके साइड वाले फेस के अक्रोस होगा और उतना फ्लक्स इसक c d complete face कितना बनेगा six time हो जाएगा ने वह एक ऺचिंग ना बदेखनी shelters इस वाले के उतना इस वाले &s वाले के और उW कि योन के से बदाभर होगा तो to click Mexican Когда the same Nossa किस्टेवर fifteen ? Feldman कितना बंच ? Apple कौन सा छार्राओंत कर रहा हूं मैं ABC ABC तो नेट्स फ्लक्स है वो इतनी है लेकिन इस पर नहीं निकालना न मेरको तो केवल कौन से रीजन के लिए निकालना इस वाले रीजन के लिए यह कौन से वन वाइप पॉर्थ है ना तो इसको डिवाइड किसे कर दूँ वन वाइप पूर से तो यह बन गया यह ओ कि ए ओ ए ओ ए ए ए एफ यानि हम निकाल रहे हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स डॉट डी एस किसके लिए ए ओ ए हुआ कर दो तो कीतना यहाँ वन वाइप फ्चार करदो तो खेचोए स्कोब मैं धी 40 उस नॉट यहांनि इसका अशोब्स should not तो यह हमारा आज क्या था इलेक्ट्रिक फ्लक्स था इलक्ट्रिक के लिए आज हमने लगान को और कुछ प्रोब्लम भी किये और आज के यही तक था नेक्ट सेशन में कुछ बेटरी चीजों के साथ मैं आपके सामने प्रजेंट रहूंगा थोड़ा गोजलो को और जानेंगे नेक्ट सेशन में कि गोजलो क्या होता और डिपरेंट डिफरेंट स्टक्चर के लिए भी कालना सिखेंगे तो मेरे प्यारे बच्चों आप अपनी महनत करते नहीं है आज के लिए यहीं तक था थैंक्यू